इस वीडियो में CCS University के Official Website पर डाले गए इंपॉर्टेंट नोटिस के बारे में बात करेंगे। उस नोटिस को डिस्कस करने के बाद हम इस वेबसाइट के बारे में एक बात बताएंगे आपको। सबसे पहले सीधा नोटिस के बारे में बात करते हैं। इस पे नौवें नंबर पे नोटिस दिया हुआ है, जिसको आपने थोड़ा सा सिंप्लीफाई किया है अपनी जो लैंग्वेज में, जिसमें हम समझते हैं उसी लैंग्वेज में आपको आपके साथ प्रेजेंट करने की कोशिश करी है। तो आप देख पा रहे हो इसमें लिख रहा है कि M A, M Com, M S C, L L B, L L M और B S C agriculture, B S C home science, इनके form जो हैं चलने वाले हैं, जिसकी लास्ट डेट होगी तेईस अप्रैल। और लिखा है नीचे कि form दस अप्रैल से भरने शुरू होंगे। form भरने की अंतिम तिथि तेईस अप्रैल है, भरा हुआ form पच्चीस अप्रैल तक कॉलेज में जमा करना है। बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में हमने सारी चीज़ें इसमें बताएंगी, बताई हुई है और इसमें भी बता देंगे वीडियो में। इसमें तीन लाइन दी हुई है क्लास की। अगर आप एम ए हो, एम एस सी कर रहे हो, एम एस सी एग्रीकल्चर से कर रहे हो या एम कॉम कर रहे हो और आप पढ़ रहे हो सेकंड या फोर्थ semester में, तो भाई आपके exam form भरने शुरू होंगे तेईस अप्रैल से। अब ऐसा हो सकता है कि आप बोलो कि भाई मेरा तो प्रैक्टिकल नहीं हुआ है, तो प्रैक्टिकल हो ना हो थर्ड semester का कोई मतलब नहीं है, प्रैक्टिकल हो ना हो फिफ्थ semester का कोई मतलब नहीं है, आपको exam form भरना है। कुल मिला के exam form आ जाएंगे, आपको भरना है। दूसरी लाइन में लिखा है कि BSc home science, BSc agriculture, second, fourth, sixth और एट्थ। इसमें सिर्फ even दिखा रखे हैं, even semester, क्योंकि थर्ड के तो चल रहे हैं और इसमें ऊपर दिया हुआ भी है थर्ड वाला, ये रही इसकी लास्ट डेट दस तारीख। ठीक है, इसको थोड़ा सा हम एक्सप्लेन और कर देंगे। तीसरी लाइन में लिखा है एलएलएम और एलएलबी, थर्ड तीन साल वाली जो कोर्स है उसमें सेकंड, फोर्थ और सिक्स semester के, इनके भी तेईस अप्रैल लास्ट डेट है, इनके भी form चलेंगे, उस नोटिस में बता रखा है। तो ये update थी। अभी इस वेबसाइट के बारे में आपको बता दें, देखो कुछ बच्चे होते हैं, हम भी उनमें से हैं, कि कोई भी हम वीडियो देखते हैं, हम चाहिए, हमें सिर्फ चाहिए होती है कि अपने मतलब की चीज़, कि हम देखते हैं कि भाई इस वीडियो में हमारे मतलब का कुछ है या नहीं, तो हम उसको लगातार फॉरवर्ड करते हैं, बस काम की चीज़ उसमें देखते हैं। तो ये वेबसाइट है हमारी जिस पे हम डायरेक्ट कुछ भी चीज़ आती है, हम इसको सबसे पहले वीडियो बनाने से पहले हम इसको अरेंज करते हैं, क्योंकि काफ़ी बच्चे इससे जुड़े हुए हैं। अब मान के चलो हम इसी बार इसी के बारे में बात करते हैं। सबसे ऊपर जो रहेगा इसमें देखो हमने नीचे की तरफ लाइन दी हुई है कि लिखा है कि यहाँ दिए गए form एक विशेष क्रम में व्यवस्थित हैं। वो सबसे ऊपर वो form है जिनकी लास्ट डेट पहले आएगी, तो हमें इससे आसानी रहती है। हमारे पास जितने form रहते हैं हम उसको इसी क्रम में फिर सम, आ, मतलब अरेंज करके उनको सबसे पहले निपटाते हैं जिनकी लास्ट डेट सबसे पहले है। तो सबसे ऊपर लिख रखा है कि B A, B S C, B Com first semester exam form first और थर्ड की लास्ट डेट हो जाएगी दस तारीख। इसके बाद वाई I L की लास्ट डेट आएगी चौदह तारीख, दस के बाद चौदह, फिर सत्रह, फिर उन्नीस, फिर उन्नीस और फिर बीस, फिर बीस, और जो आपको अभी बताया हमने उसकी है लास्ट डेट तेईस तारीख। इसके बाद नीचे पच्चीस, अट्ठाईस, तीस अप्रैल, एक मई और फिर एक मई, और इसके इसके साथ अगर आप देखोगे तो नीचे की तरफ हमने एडमिट कार्ड का है, रिजल्ट का है, कॉलम, और ये है CCS University मेरठ का, जो हमने आपको बताया ये रहा उसमें। इनकी लास्ट डेट हो जाएगी पहले दस तारीख, और इसकी जो हमने अभी बताया ये वो चीज़ है। अब इसमें एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है, मान के चलो हमें चाहिए कि भाई official नोटिस कहाँ पे है। हमने आपकी नोटिस पे तो पढ़ लिया, लेकिन हमें मैच करना है कि जो आपने बताया वो सही है या नहीं। हम अपने हिसाब से कॉन्फिडेंट रहेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। तो जितना भी डार्क में लिखा हुआ है ना CCS University, इस पूरी वेबसाइट को हमने CCS University के हिसाब से डिजाइन करा है, क्योंकि हम CCS University की सारी update देते हैं, तो इस पर हाईलाइटेड है CCS University जहाँ पे उसकी update है, ठीक है। तो मान के चलो ये नौवे नंबर का था M M S C M com, तो इस पर जो डार्क ccsu है ना, अगर आप इसको टच करोगे तो यहाँ से सीधा नोटिस डाउनलोड हो जाएगा जिसके बारे में हमने बात करी है। तो हम इसको नोटिस को एक बार पढ़ के दिखा देते हैं आपको। ये वो नोटिस है जिसके बारे में हमने बात करी है। तो चाहे तो आप इस यहाँ से पढ़ लो, इसमें लिखा हुआ है दस तारीख से form शुरू होंगे, तेईस तारीख तक form, सॉरी दस तारीख को नोटिस आया, तेईस तारीख से form शुरू होंगे, पच्चीस तारीख तक आपको कॉलेज में वो form जमा करना है, और कॉलेज वालों के पास जितने form पच्चीस तारीख तक आ जाएंगे, कॉलेज उनको सत्ताईस तारीख तक आगे फॉरवर्ड करेगा, ठीक है। तो किसी भी हालत में आपको जो है पच्चीस तारीख तक कॉलेज में form जमा करना है। एक चीज़ और बता दें इसके साथ एडिशनल, हमने हर बार बोला है जब भी exam form आते हैं या फिर एडमिशन form आते हैं, हमने हर बार बोला है शुरू के दो दिन form मत भरना। हम इसमें भी बोल रहे हैं आपको कि शुरू के दो दिन form मत भरना, क्योंकि जितनी गलतियां होंगी 99% या 90, 90 से 99% शुरू के दिनों में होती हैं वो, ठीक है। तो इस form को शुरू के दो दिन मत भरना। अगर इसमें form भरते हुए कोई भी दिक्कत आएगी हम उस पर वीडियो बना के डाल देंगे और आपको बता देंगे, जिससे आपको पता चल पाएगा कि जो चल गए, जो form चले हैं उनमें किस तरीके की समस्या आ रही है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही भाई, आपको थोड़ा वेबसाइट के बारे में हमने बताया, इसकी वजह से थोड़ी सी वीडियो लंबी हो गई। काम की चीज़ हमने शुरू के एक मिनट में बता दी थी। अगर आपका कोई सवाल हो इस form से रिलेटेड आप कमेंट करना, कोशिश करेंगे जितनी जल्दी हो सके आपके सवालों को रिप्लाई करने की।